फिर यहांसे स्टार्ट होता है और यहांसे बंद होता है फिर यहांसे भी स्टार्ट होता है फिर यहांसे भी बंद होता है अब चाहिए कोई भी साइट से इसे ओन कर सकते और आप कर सकते नहुसकर दोस्तों मेरा नाम है वासीद और आप देख रहे हैं जी दिलेक्टिक आज चलिए फुरू करते है वीटियो को नोर्मेली जो सुइच होता है ऐसा होता है दो पॉइंट होता है और यह है टूइय फूइच तो चलिए देखते हैं कैसे connection किया जाता है इसे तो टूइय फूइच का जो connection diagram है यह कुछ प्रकर है यहां पे दो 2S switch किया गया है जिसमें से इसका तीनों point में से ऊपर वाला point में line और नीचे से neutral दिया जाता है और इस switch में भी ऊपर में line और नीचे में neutral दिया जाता है और इसका जो दोनों का दोनों साइट का point में दिया जाता है और इसका बीज मा जो वह output होता है उसमें light को connection किया जाता है और light का दूसरे point में neutral को direct connection किया जाता है तो यह system हम use करते हैं CDO में जब हमको नीचे से switch को on करना होता है और light जलना होता है फिर हम CD में चड़ते हैं और उपर जाकर दूसरे switch में इस light को off करते हैं फिर से जब नीचे उतरते हैं तो इस switch से हम light को on करते हैं और नीचे उतरकर इस switch से हम light को बंद करते हैं तो चलिए करत connection को दिखाने वाले हैं पहला वाला जो connection है उसमें बीच में हमको देना है light का point और इस switch का यह दोनों point हो जाएगा line और neutral और इसका भी दोनों side में line और neutral तो इसमें अभी line connect करते हैं और इस switch में भी line और neutral को connect कर देते हैं तो अभी इसमें supply देके चेक कर लेते हैं तो हमने supply दे दिया अभी हम light को लगा देते हैं और जब यह वाला switch on करते हैं तो यह light on हो जाता है और इस side में switch off करेंगे तो यह off हो जाएगा फिर यहां से start होता है और यहां से करके दिखा देते हैं तो आभी यह जो दूसरा system है इसमें हम यह दोनों switch का उपर वाला point को जोड़ देंगे और नीचे वाला point को जोड़ देंगे करेंगे तो दूसरा है और यह जोंगे ज ट दूसरा है और यह जे पूँचे अजधा खरो इच्वर्चे करेंगे और यहां पर दे देंगे फेस्ट सप्लाई और यहां पर निट्रल सप्लाई तो कनेक्शन पूरा हो गया अब चेक करते हैं तो यहां सप्लाई भी दे दिया यहां को जोड़ लेते हैं और इस सिस्टेम में करते हैं तो यह जलता अगर यहां से बंद भी कर सकते हैं और यहां से चालू कर करिए और notification को on करिए तकि जब भी कोई नए वीडियो आएगा आपको notification मिलते रहेगा सबसे पहले मिलते हैं next वीडियो में जये हिंट